denying Here students, हम start करेंगे function के बारे में We check करेंगे function even है या odd है i exercise फर्स आसे παर टू है इसमें आपने Determine करने functions के बारे में function को हम्हुन देखेंगे function even है year odd है या neither even nor odd अब देखें फर्स्ट आपने जब भी वो determine करना होगा function even है या odd है तो आपने क्या करना है जहां पे x होगा f of x में जहां पे आपके पास x आएगा उदर क्या replace करेंगे minus x अगर दुबारा आपके पास again वो ही function रूप आ जाता है तो वो even function कहलाता है आपका ठीक है उसको हम क्या बोलेंगे even function या अगर आप f of x में replace करते हैं minus x तो वो आपके पास आजाता है f of x तो वो function कौन सा function होगा even function सेम इसी तरह अगर number 2 अगर आप उसमें replace करते हैं minus x तो आपके पास equal में minus f of x आता है function तो उस function को हम क्या बोलेंगे odd function सेम इसी तरह अगर minus 1 replace करते हैं वो f of x भी नहीं बनता minus f of x भी नहीं बनता तो वो function किस की तरफ चला जाएगा neither even nor odd ये तीन चीज़ें आपने इसमें याद रखने है function में अगर आपने उटर्माइन करना है कि even function है या odd function है जैसे first question exercise का question number 9 इसका first part अब इसको आपने उटर्माइन करना है कि function even है या odd है तो आप क्या करेंगे f of x में जहां पर x है उदर replace कर दे minus x इदर भी replace करें minus x 3 power इदर भी replace करें minus x ये चीज़ा आदे यहां पर x सा हमने क्या replace कर दिया minus x इदर भी इदर भी और इदर भी अब यहां पर आप देखें तो ये ऊपर odd power है आपके पास और इदर आप देखें तो अंदर भी negative sign है आट power हो तो भी negative sign आप लिखते हो ठीक है यहां पर भी minus आजएगा आपके पास ओके आप इस में से minus कामन निकाल सकते हैं minus कामन निकालें तो इदर आजएगा x की उत्री और plus x तो आप देख लें कि यहां पर minus f of x equal आगया है minus और ये चीज़ बुबारा किसके equal आगी है given function के equal आगी है f of x के equal आगी है तो आप देख लें अगर आपने x जगा minus x पर प्लेस किया है तो बुबारा function आपके पास क्या आगया है minus f of x it's mean कि ये आपके पास 8 function है thus the function f is 8 तो ये इसका answer आगया आपके पास बिल्कुर सेम इसी तरह आप चलेज़ें वो दूसरे question की तरफ चलेज़ें अज़र आपके पास part है इसका इसको check करेंगे ये function even है या 8 है देखें फिर again हम क्या करेंगे इसमें replace करेंगे minus x minus plus 2 whole square अब आप अगर यहाँ पे देखते हैं तो इसको कुछ भी करें आप इसका square expand करें और then close करें कुछ भी करें यहाँ पे तो ये ना तो आपके पास f of x बनेगा और ना ही minus f of x बनेगा ये दोनों function में से कुछ नी बनेगा तो ये आपकी third option के तरफ चला जाएगा ये ना तो आपके पास f of x है ना ही minus f of x है ये आपके पास तो इस function की nature क्या होगी इसको हम कहेंगे thus the function f is neither even nor art कि ये दोनों में से कुछ भी नहीं है आपके पास ठीक है हमने क्या किया है कि देखें हमने replace किया minus x आप इसको expand करें और then close करें कुछ भी करें इसके साथ ये दोनों में से कुछ नहीं पनेगा तो ये third option की तरफ चला जाएगा कि function even भी नहीं है odd भी नहीं है ठीक है ऐसे हैं वो next question की तरफ जाते हैं next question अगर आप देखते हैं तो इदर replace करें x की जगा minus x minus x minus x स्का स्क्वेर 5 ये चीज़ आगी आपके पास आप देख लें यहां पर फिर even power है अंदर negative sign है वो negative sign हतम हो जाएगा तो इदर आपके पास के आजएगा minus ये x स्क्वेर आएगा और plus 5 तो again अब ये इतना function दुबारा आपके पास वो ही आगया ये minus का sign और ये f of x तो it's mean कि आपने x की जगा minus x स्क्वेर प्लेस किया तो वो दुबारा आपके पास क्या function आगया minus f of x it's mean कि ये function भी क्या है आपके पास odd function है that's the function is function f is odd इसी तरह अगर आप देखें तो जो इसके next question है आपके पास चलेंजी अब हम वो next question की तरफ चलते हैं again ये function है आपके पास और x not equal to minus 1 reason अगर x equal to minus 1 है function undetermined यानि उन मीचे 0 आजेगा infinity को represent करेगा undefined हो जेगा चलें हम चलते हैं इसको अब आपने क्या करने हैं जहां पर x से replace करेंगे minus x को minus x minus 1 minus x plus 1 ओके now यहां पर भी देखें आप अगर हम numerator में से minus का sign common भी निकालते हैं तो भी यह चीज़ नहीं बनती है आपके पास numerator आपके पास नहीं आगी क्योंकि वो दोनों positive हो जाएंगी जब कि यहां पर जो constant term है वो negative sign के साथ हैं आप यहां से minus कामब नकालते हैं यह देन भी यह चीज़ नहीं बनेगी ना तो यह आपके पास f of x है और ना ही minus f of x है यह तीसरी option के तरफ जारे third option के तरफ दो इसको हम वहां पे लेगे thus the function f is neither even nor odd यह है यह ओके easily हम जाज करें important one और देखें यहां पर इसको आप देखोगे कि यह function even है यह odd है हम इसको minus replace करते है minus two by three plus six ठीक है हमने x जागा क्या replace किया minus x अब इसको हम देखेंगे कि हम इसके साथ क्या कर सकते है minus x इसको मैं लेख सकता हूँ इसको square hole के उपर मैं ले जाओंगा one by three इसको break कर दिया power को हमने power को क्या कर दिया वो break कर दिया यहां पर ओके आप देखें यहां पर even power है अंदर negative sign है तो negative sign remove हो जाएगा हतम हो जाएगा even power की वज़ा से यह आजेगा x की two one by three plus six तो यह multiply हो जाएगी power तो again यह आजेगा two by three plus six तो आप देख लिए यह आपके पास positive f of x आया है यानि even function ठीक है तो हम लिखेंगे यहां पर thus the function f is an even तो यह even function है आपके पास ओके last question की दरफ चलेंगे हम अब इसको हमने चेक करना है कि यह function आपके पास even है या odd है तो इसके लिए आप देखें क्या आजेगा आपके पास आप रफ्रेस करेंगे माइनस x माइनस 3 माइनस माइनस प्लास पान अब पावर को हम रिमूब करते हैं तो यहां पे 8 पावर है माइनस का साइन आएगा इदर आपके पास आजेगा माइनस अब देखें f आफ माइनस x किसके एको लागिया माइनस f आफ आफ एक्स के इट्स में के यह आपके पास 8 फंक्शन है तस the function f is art ओके तो यह हमारा आज का lecture था function को हमने चेक करना था function even है art है यह third one है हमारे पास तो even art का जो article था आपका वो आज इदर ही हतम हो गया है ठीक है अब हम next lecture के साथ हादर होंगे आपके साथ इंशाला थाला ओके लाफिस